चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं यूपी बोर्ड के इंग्लिश सब्जेक्ट का प्रोज सेक्शन में chapter number four. Chapter number four है हमारा Socrates, जिसको राइट किए हैं Rhoda Power. Socrates एक महान दार्शनिक थे, जिनके बारे में इस पाठ में बताया गया है कि उनका बचपन कैसे बीता, वह कैसे लोगों को मार्गदर्शक करते थे, कैसे नहीं करते थे, इन सभी बातों का जिक्र है। चलिए हम टेस्ट के माध्यम से इस चैप्टर को समझते हैं। पहला हमारा हेडिंग है अबाउट द लेसन. अबाउट का मीन्स होता है बारे में, द लेसन का मीन्स होता है पाठ, पाठ के बारे में। Socrates lived in Athens. Socrates lived का मीन्स रहते थे, इन एथेंस। सुकरात एथेंस में रहते थे। ही वुड गो, गो का मीन्स जाया करते थे। वुड का प्रयोग किसी भी कार्य के रिपीटिशन के अर्थ में, जिसे वह खेला करता था, हंसता करता, हंसा करता था, नाचा, ऐसा कुछ। ही वुड गो, वह जाते थे। राउंड मतलब चारों ओर, द टाउन मतलब शहर, वह शहर के चारों तरफ जाते थे। टू टॉक, बात करने के लिए, टू द पीपल, लोगों से। वह लोगों से बात करने के लिए शहर के चारों तरफ जाया करते थे। ही टोल्ड एवरीवन, टेल का मीन्स होता है बताना, उसका सेकेंड फॉर्म होता है टोल्ड। एवरीवन का मीन्स होता है प्रत्येक व्यक्ति। वह प्रत्येक व्यक्ति से बोलते थे दैट कि Athens could become a perfect state. Athens become मतलब होता है होना, अ परफेक्ट मतलब पूर्ण, स्टेट मतलब राज्य। एथेंस एक पूर्ण राज्य हो सकता है। एथेंस एक पूर्ण राज्य हो सकता है इफ, यदि citizens educated their minds. Citizens का मीन्स होता है नागरिक, एजुकेटेड का मीन्स शिक्षित हो, देयर माइंड मतलब अपने मन से। यदि लोग अपने मन से क्या हो, शिक्षित हो, टू सी देखने के लिए, व्हाट वाज राइट, क्या सही है, एंड नोबल का मीन्स होता है श्रेष्ठ है, ट्रू का मीन्स होता है सत्य है, एंड ब्यूटीफुल का मीन्स होता है सुंदर है। यदि प्रत्येक व्यक्ति अपने माइंड से शिक्षित हो, टू सी देखने के लिए क्या सही है, क्या श्रेष्ठ है, क्या सत्य है और क्या सुंदर है। Some people thought, some people मतलब कुछ लोग, थॉट मतलब सोचा करते थे, कुछ लोग सोचा करते थे दैट कि he was leading the young astray. Leading का मीन्स होता है मार्गदर्शन करना, मतलब अच्छा मार्ग मार्गदर्शन करे या बुरा मार्गदर्शन करे। यंग मतलब युवा, एस्ट्रे मतलब पथभ्रष्ट करना। कुछ लोग सोचा करते थे कि वह युवा लोगों को पथभ्रष्ट कर रहे हैं। द मैन मतलब व्यक्ति, who were governing Athens, who मतलब जो, गवर्निंग का मीन्स शासन कर रहा था, एथेंस मतलब एथेंस में। वह व्यक्ति जो एथेंस में शासन कर रहा था, summoned him to appear before them. Summoned का मीन्स बुलावा भेजा, हिम मतलब उनको, टू अपीयर मतलब होता है प्रस्तुत होने के लिए, बिफोर देम उनके सामने। मतलब जो व्यक्ति उस एथेंस में राजा राज्य कर रहा था, शासन कर रहा था, वह उनको बुलावा भेजा कि वह उनके सामने, उस व्यक्ति के सामने उपस्थित हो।
समेंट का मीन्स होता है बुलावा और अपीयर का मीन्स होता है प्रकट होना और मतलब उनके। एंड और he was condemned to death. Condemned का मीन्स होता है सजा देना, डेथ मतलब मृत्यु की। उनको मृत्यु की सजा दी गई थी। ही वाज नो कवर्ड, वह कायर नहीं थे, डरपोक नहीं थे। कवर्ड का मीन्स होता है डरपोक या कायर, वह कायर नहीं थे। दैट की he had done nothing wrong, done मतलब किए हैं, नथिंग मतलब होता है कुछ नहीं, रॉन्ग मतलब गलत, वह कुछ भी गलत नहीं किए थे। मतलब सुकरात स्वयं जानते थे कि मैं ऐसा कुछ कार्य नहीं किया हूँ जो गलत हो। कहने का सेंस ये है। दैट की he had done nothing wrong, वो कुछ भी गलत नहीं किए थे। आफ्टर सनसेट, आफ्टर का मीन्स होता है बाद में, सनसेट मतलब सूर्यास्त, सेट मतलब होता है अस्त होना। सूर्यास्त के बाद he was given a cup of poison to drink, उनको पीने के लिए, ड्रिंक का मीन्स होता है पीना, पॉइजन मतलब होता है विष, कप मतलब प्याला। सूर्यास्त के बाद उनको पीने के लिए एक प्याला विष को दिया गया था। विद ट्रेमेंडस करेज, अत्यधिक साहस के साथ, ट्रेमेंडस का मीन्स होता है अत्यधिक, करेज का मीन्स होता है साहस, अत्यधिक साहस के साथ ही lifted the cup to his lips. He lifted का मीन्स उठाए, कप मतलब प्याले, टू हिज लिफ्ट, वह प्याले को अपने ओठों तक उठाए। ड्रिंक इट, ड्रिंक का मीन्स, ड्रिंक का मीन्स पीना होता है, इसका सेकंड फॉर्म होता है ड्रिंक। वह इसको पी गए एंड डाइड और मर गए। सुकरात मेन टेस्ट हमारा यहाँ से शुरू होता है, ये तो हमारे अबाउट द लेसन में था। सुकरात लिव्ड, सुकरात रहते थे in Athens about 400 years before Jesus Christ was born. Jesus Christ एक ईसाई थे, वाज बॉर्न मतलब पैदा। जीसस क्रिस्ट के पैदा होने के 4 वर्ष पहले सुकरात एसेन, एथेंस में रहते थे। मतलब जब जीसस क्रिस्ट का जन्म हुआ था उसके 400 वर्ष पहले सुकरात एथेंस में रहते थे। व्हेन एज बॉय, लड़के के रूप में ही वाज अगली, वह भद्दे थे। अगली का मीन्स होता है भद्दा। अंडर साइज का मतलब होता है छोटे कद के। And had a flat nose, flat का मीन्स होता है समतल, नोज का मीन्स होता है नाक, उनकी समतल नाक थी। बगलिंग आइज, बगलिंग, बगलिंग का मीन्स होता है उभरा हुआ, आइज मतलब आंखें, और उनकी उभरी हुई आंखें थी। हिज फादर, उनके पिता थी, was a poor stone cutter. His father, उनके पिताजी, पुअर मतलब गरीब, स्टोन कटर मतलब पत्थर काटने वाले, उ-, उनके पिताजी एक गरीब पत्थर काटने वाले थे। सो इसलिए he was always rather shabbily dressed. She मतलब वह, ही मतलब वह, ऑलवेज मतलब हमेशा, सैबली ड्रेस, सैबली का मीन्स होता है गंदे, ड्रेस मतलब कपड़े, वह हमेशा गंदे कपड़े पहना करते थे। ड्रेस का मीन्स होता है कपड़े पहनना।
Like other boys of his age, like का मीन्स होता था अदर बॉय दूसरे लड़कों के समान, ऑफ हिज एज अपनी उम्र के, अपनी उम्र के दूसरे लड़कों के समान, ही वेंट टू स्कूल वह विद्यालय जाया करते थे, वेयर जहाँ पर the most important lesson were music and gymnastics. Where मतलब जहाँ पर मोस्ट इम्पॉर्टेंट सबसे महत्वपूर्ण पार्ट वर म्यूजिक मतलब संगीत होता था, जिम्नास्टिक्स का मीन्स व्यायाम होता था। He also learned learned some science and mathematics. He मतलब वह आल्सो भी लर्नेड मतलब सीखते थे, सम साइंस कुछ विज्ञान को चीज़ों को सीखते थे, एंड मैथमेटिक्स का मीन्स होता है गणित की चीज़ों को सीखते थे। And a little about the star, little का मीन्स होता है थोड़ा, अबाउट द स्टार तारों के बारे में, और थोड़ा बहुत तारों के बारे में सीखते थे। बट लेकिन not nearly so much history and geography as children learn today. But लेकिन नियरली मतलब लगभग, सो मच बहुत ज़्यादा, हिस्ट्री मतलब इतिहास के बारे में, जियोग्राफी का मीन्स होता है भूगोल के बारे में, लेकिन इतिहास और भूगोल के बारे में उतना लगभग नहीं सीखते थे आए जैसे चिल्ड्रन लर्न टुडे, जैसा कि आज के बच्चे सीखते हैं। This strange little creature with short neck and plain face was a thoughtful child. This strange, strange का मीन्स होता है अजीब या विचित्र, लिटिल क्रीचर यह छोटा, यह विचित्र छोटा प्राणी, क्रीचर का मीन्स होता है प्राणी, यह विचित्र छोटा प्राणी विद द शॉर्ट नेक जिसकी छोटी नाक थी, शॉर्ट का मीन्स होता है छोटा, नेक मतलब होता है गर्दन, जिसकी छोटी गर्दन थी, एंड प्लेन फेस और जिसका सपाट चेहरा था, वाज ए थॉटफुल चाइल्ड एक विचारशील बच्चा था। He watched his companions all the time. He watched वह देखा करता, वॉच का मीन्स होता है ध्यान से देखना, हिज कंपेनियंस अपने साथी को, ऑल द टाइम हर समय, वो अपने साथियों को हर समय ध्यान से देखा करता था। And allowed very few things to escape to his notice. Allowed का मीन्स होता है स्वीकृति देना, वेरी फ्यू थिंग बहुत कम चीज़ें, टू एस्केप का मीन्स होता है बच पाती थी, हिज नोटिस उसके ध्यान से, नोटिस का मीन्स होता है ध्यान देना, मतलब वो हर चीज़ों को बहुत ध्यान से देखता था और उसके ध्यान से बहुत कम चीज़ें ही क्या हो पाती थी, बच हो पाती थी।